Hey guys, welcome to Pivot Education Unit. I am Saurabh, your instructor for BASIC COMPUTER COURSE. आज हम इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर्स में लेक्चर एट यानी Hardware एंड software के बारे में बात करेंगे। मीन्स इन शॉर्ट हमारे पास Hardware क्या है, what is hardware, and हमारे पास software क्या है, what is software. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले टॉपिक हमारे पास आज का क्या है, what is hardware. मीन सबसे पहले हम Hardware को जानते हैं कि हमारे कंप्यूटर सिस्टम में Hardware क्या होता है और क्या कहलाता है। मीन जब भी हम Hardware की बात करेंगे तो आपके माइंड में एक चीज़ आनी चाहिए। सबसे पहले दो वर्ड्स आपके पास आने चाहिए, that is physical components. Means computer system में कोई भी चीज़ आप देखते हो, जैसे कि हमारे पास मॉनिटर हो सकता है, हमारे पास सीपीयू हो सकता है, हमारे पास कीबोर्ड हो सकता है, हमारे पास माउस हो सकता है, हमारे पास सपोज फॉर एग्जांपल यूपीएस हो सकता है, राइट, हमारे पास स्पीकर्स हो सकते हैं। मीन्स आपको कंप्यूटर में जो भी चीज़ आपको दिखेगी, मीन्स वो सारी की सारी हमारे पास क्या कहलाएगी, एक Hardware ही कहलाएगी, राइट। यहाँ तक कि सपोज़ हमारे पास जो कैबिनेट है, कैबिनेट के अंदर जो पार्ट्स होंगे, जैसे कि इसके अंदर हमारे पास मेमोरी हो सकती है, रैम हो सकता है, रोम हो सकता है, हार्ड ड्राइव हो सकती है, सीडी रोम हो सकता है, एस एम पी एस हो सकती है, मीन्स सारी की सारी चीज़ें वो भी हमारे पास Hardware ही कहलाएगा। जैसे कि डेफिनेशन में हम पढ़ते हैं, hardware represent the physical component of a computer, right. Mean जो भी कंप्यूटर के फिजिकल कंपोनेंट होंगे वो सारे सारे Hardware होंगे, like its electronic parts. Mean जो भी इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स होंगे सारे सारे हमारे Hardware कैटेगरी में आएंगे। For example central processing unit जो कैबिनेट के अंदर है हमारे पास, मेमोरी जैसे कि रैम रोम है हमारे पास, हार्ड डिस्क जैसे कि हमारे पास आ, कुछ भी सेकेंडरी स्टोरेज के फॉर्म में है वो भी हमारे कैबिनेट के अंदर रहता है, तो वो भी हमारा Hardware ही कहलाएगा। Monitor, printer, mouse, speakers, light pen, mean सारी सारी चीज़ें हमारे पास क्या कहलाएंगे, एक Hardware कहलाएगा। जैसे कि हमारे पास मॉनिटर है, it is a category of hardware, right. जैसे कि हमारे पास माउस है, it is a category hard hardware. अगर हम बात करें रैम की, रैम इज़ आल्सो Hardware. अगर हम बात करें हार्ड डिस्क की, that is also hardware. Basically जब भी हम Hardware की बात करते हैं, Hardware के कुछ कंपोनेंट्स भी हैं। मीन्स Hardware किस तरह से डिवाइडेड है हमारे कंप्यूटर सिस्टम में। अगर हम बात करें कंप्यूटर सिस्टम में जो हमारे पास Hardware डिवाइडेड है वो बेसिकली हमारे पास दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। जैसे कि हमारे पास internal hardware device and external hardware device, right. There are many different kinds of hardware that can be installed inside and connected to the outside of the computer. Means इसका मतलब क्या हुआ, हमारे पास कंप्यूटर सिस्टम में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसको हम इंटरनली कनेक्ट करके अपने एक्सटर्नल आउटपुट डिवाइसेस में उनको देख सकते हैं। जैसे कि अगर आपको ग्राफिक्स देखने हैं तो हमारे पास एक कैबिनेट के एक बैक पोर्ट से हमारे पास एक वायर आएगी जो कि हमारे पास मॉनिटर तक जा सकती है। मीन्स हमारे पास उस कैबिनेट के अंदर कहीं ना कहीं एक ऐसा पार्ट होगा जो कि हमारे पास मॉनिटर्स तक डेटा लेके आ रहा होगा। मीन्स जो हमारे पास कैबिनेट के अंदर है उसको हम क्या बोल रहे हैं, INTERNAL HARDWARE DEVICE. जो हमारे पास बाहर मॉनिटर है उसको हम क्या बोल रहे हैं, EXTERNAL HARDWARE DEVICE.
जैसे कि हम इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखते हैं, computer hardware devices are use to perform two critical task. Means ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, अगर हम इसको ध्यान से देखें। मीन्स कंप्यूटर जो भी हमारे पास वो दो काम करने के लिए होता है, that is giving input instruction to the computer, जैसे कि कंप्यूटर को कुछ इंस्ट्रक्शंस देने हैं, getting output data from the computer. Means basically हमारे पास क्या रहेगा, जो भी EXTERNAL HARDWARE DEVICES होंगे वो हमारे आउटपुट गेनिंग के काम में आएंगे most of the times, right. Maximum time पे मीन्स हमारे पास आउटपुट के काम में आएंगे। लेकिन जो हमारे पास INTERNAL HARDWARE कंपोनेंट्स होंगे, INTERNAL HARDWARE DEVICES होंगे, वो हमारे इनपुट के फॉर्म में आएंगे। जैसे कि सपोज आपको कंप्यूटर को कुछ डेटा देना है तो आप क्या करोगे, माउस से दोगे या स्पीच से दोगे, किसी माइक से दोगे, या आप कीबोर्ड का इस्तेमाल करोगे, राइट, या आप किसी की स्ट्रोक का इस्तेमाल भी कर सकते हो या जॉयस्टिक का इस्तेमाल भी कर सकते हो, राइट। लेकिन जो आपको आउटपुट मिलता है, स्पीकर्स में आपको ऑडियो मिलती है, मॉनिटर्स में आपको वीडियो मिलता है, राइट। या अगर आप जॉयस्टिक से गेम खेल रहे हो, राइट, आउटपुट की फॉर्म में, तो आप जैसे जैसे आउट, मीन्स जॉयस्टिक को मूव करोगे वैसे वैसे आपका मीन्स हमारे सिस्टम में software के थ्रू आपका प्लेयर जो भी होगा वो मूव करेगा, राइट। आई थिंक आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें सबसे पहले INTERNAL HARDWARE DEVICE हमारे पास क्या होते हैं। जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया, INTERNAL HARDWARE DEVICES का मतलब क्या हो गया हमारे पास, the internal hardware device that are installed inside cabinet. जो भी हमारे पास कैबिनेट के अंदर रहेंगे, बेसिकली कैबिनेट के अंदर रहेंगे, जैसे कि motherboard, hard drives, RAM, ROM, right, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, राइट। जैसे कि हमारे पास ये पूरा का पूरा एक मदरबोर्ड कहलाता है। इसके अंदर आप जितने भी पार्ट्स देख रहे हो वो सारे के सारे हमारे पास INTERNAL HARDWARE कंपोनेंट्स हैं। जैसे कि जो हमारे पास ये वाला पार्ट है, दिस पार्ट, इस पार्ट को हम सीपीयू बोलते हैं, राइट। ये हमारे पास रैम स्लॉट्स हैं, राइट। या हमारे पास सपोज फॉर एग्जांपल हमारे पास ये सीमॉस बैटरी है, या बहुत सारे हमारे पास कंपोनेंट्स हैं। इन सबको ही हम INTERNAL HARDWARE कंपोनेंट्स या INTERNAL HARDWARE DEVICES के रूप में जानते हैं, राइट। जैसे कि रैम, राइट, या हमारे पास हार्ड ड्राइव से ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ आपको, राइट। जैसे कि इस पूरे के पूरे बोर्ड को हम मदरबोर्ड बोलते हैं। जो हमारे पास ये वाला पार्ट है that is memory card reader, जहाँ से हम अपने मेमोरी कार्ड्स को रीड करा सकते हैं, राइट। ये हमारे पास जो ये वाला पार्ट है वायरलेस अडेप्टर, जिसे हम आप वाईफाई को कनेक्ट करते हो अपने मेन सिस्टम में, वो हमारे पास बेसिकली यहाँ पे आके अटैच होता है। मीन्स ये भी एक INTERNAL HARDWARE DEVICE ही है। वीडियो कार्ड्स, जैसे कि आप जो गेम्स खेलते हो या आपके कंप्यूटर में जो ग्राफिक्स आ रहे हैं वो सारे सारे इस पोर्ट के थ्रू ही आपको मिलेंगे। अगर यहाँ पे ये वीडियो कार्ड ना लगा हो तो आपके कंप्यूटर्स में ग्राफिक थोड़े से वीक आएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था, जो हमारे पास सीपीयू या प्रोसेसर होगा वो इस जगह पर लोकेट रहेगा। ये जो पोर्ट्स हैं हमारे पास, ये हमारे पास रैम के पोर्ट्स हैं, right. S M P S power supply जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम को करता है, मदरबोर्ड को जो करता है, वो नॉर्मली इस पोर्ट से ज्वाइन रहेगा।
हार्ड ड्राइव्स हमारे पास यहाँ पे रहेंगे अटैच। मीन्स बेसिकली हर मदरबोर्ड्स में देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी जो सॉकेट्स हैं वो अलग अलग लोकेशन पे हो सकते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम उनकी वर्किंग नॉर्मली सेम ही रहती है। जैसे कि जो हमारे पास डीवीडी बर्नर्स या सीडी बर्नर्स होते हैं वो भी हमारे पास इसी पोर्ट पे जहाँ पे हार्ड ड्राइव हमारा मिल रहा है उसी पोर्ट के आसपास रहता है। आई थिंक आपको इंटरनल हार्डवेयर कंपोनेंट्स या इंटरनल हार्डवेयर डिवाइसेस के बारे में थोड़ा सा पता चला होगा। अब हम नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास EXTERNAL HARDWARE DEVICES क्या होते हैं, राइट। आई थिंक आपको थोड़ा सा आइडिया हो गया होगा कि EXTERNAL HARDWARE DEVICE हमारे पास कौन से हैं, फिर भी आप डेफिनेशन में नज़र डालते हैं। The external hardware device can be viewed outside. It includes the cabinet, means जो हम बाहर से चीज़ें देख सकते हैं कंप्यूटर सिस्टम में वो सारे के सारे हमारे पास EXTERNAL HARDWARE DEVICES कहलाते हैं। इट इंक्लूड्स कैबिनेट मीन्स जो हमारे पास कंप्यूटर सिस्टम में जो एक सीपीयू की फॉर्म है, मीन्स जिसमें हमारे पास सीपीयू रहता है जिसको हम कैबिनेट भी बोलते हैं, वो भी हमारा एक EXTERNAL HARDWARE का ही पार्ट है। जैसे कि कीबोर्ड मैंने आपको ऑलरेडी बताया, माउस हम मैंने आपको ऑलरेडी बताया, स्पीकर, वेबकैम, माइक्रोफोन, मीन्स ये सारे के सारे जो कि हम आउटसाइड पार्ट से देख सकते हैं वो सारे सारे हमारे पास क्या रहेंगे, EXTERNAL HARDWARE कंपोनेंट। जैसे कि हमारे पास मॉनिटर, माउस, कीबोर्ड, स्पीकर्स, ये सारे के सारे हमारे पास क्या है, EXTERNAL HARDWARE कंपोनेंट्स कहलाएंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं software क्या है। मीन्स अब तक हमने Hardware की बात करी, अब हमारे पास software क्या है। मीन्स हमने देखा कि हमारे पास कंप्यूटर सिस्टम में एक कैबिनेट है जिसके अंदर, मीन्स अगर हम बात करें नॉर्मली, हमने देखा कि कंप्यूटर सिस्टम में हमारे पास एक मदरबोर्ड है जिसके अंदर बहुत सारे हमारे पास कंपोनेंट्स लगे हैं, हार्डवेयर डिवाइसेस लगे हैं। क्या ये हार्डवेयर डिवाइसेस अपने आप काम करेंगे? नहीं। मीन्स इनको काम कराने के लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, that is my software, right. Means आप एक चीज़ अपने माइंड में रखो कि हमारे पास दो चीज़ें कंप्यूटर सिस्टम में है, एक Hardware और एक software. मीन्स एच डब्ल्यू का मतलब हार्डवेयर एंड एस डब्ल्यू का मतलब software. बिना हार्डवेयर के software किसी काम का नहीं है। या अगर सिंपल आपके पास एक हार्डवेयर हार्डवेयर आपके पास प्रेजेंट है तो आप मीन्स क्या कर सकते हो जब तक आप उसमें software नहीं डालोगे। सपोज फॉर एग्जांपल अगर आपके पास एक मोबाइल है, दैट इज़ योर हार्डवेयर, लेकिन उस मोबाइल में आपने व्हाट्सएप डाला ही नहीं है तो आप क्या मीन्स उस मोबाइल में व्हाट्सएप को चला सकते हो? नहीं, दैट्स नॉट पॉसिबल। मीन्स आपको व्हाट्सएप चलाने के लिए software की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। उसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, software बोलते हैं। सबसे पहले डेफिनेशन देखते हैं software की क्या कहलाती है। Means something which provide purpose to a computer to do something and how to do that known as software. Means computer के हार्डवेयर को जो बताएगा कि आपको क्या करना है और कैसे करना है, उसको हम क्या कहलाते हैं, software बोलते हैं।
राइट। जैसे कि दूसरा हम इस पे पॉइंट पढ़ते हैं, software is a collection of instructions that enables the user to interact with a computer. This set of instruction is often called as a program. Mean software को हम ऐसे भी मान सकते हैं कि बहुत सारे इंस्ट्रक्शन, बहुत सारे निर्देश हमारे Hardware को दिए जाते हैं software के थ्रू, जिससे कि हमारे कंप्यूटर सिस्टम को पता रहेगा कि उसको किस तरह से काम करना है। और जो वो इंस्ट्रक्शंस हमारे पास बांधे गए हैं उन्हीं को हम क्या कहलाते हैं, प्रोग्राम भी बोलते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके पास एक इंस्ट्रक्शन सेट है, नॉर्मली सबके साथ ये सेट है कि आप नाइट में थोड़ा सा मीन्स लंच या सॉरी डिनर करने के बाद आपको मीन्स नॉर्मली अगर हम देखते हैं तो सबके साथ ये डिसाइडेड है कि आपको एक डे रूटीन में मॉर्निंग में उठ के वॉकिंग करनी चाहिए। तो मीन्स आपके पास एक माइंड में इंस्ट्रक्शंस सेट हैं, मीन्स आपके इंस्ट्रक्शंस थोड़े से अलग अलग हो सकते हैं। किसी किसी स्टूडेंट को या किसी किसी कैंडिडेट को ऐसा फील होता है कि मुझे नाइट में थोड़ी स्टडी करनी चाहिए, किसी किसी कैंडिडेट को लगता है कि मुझे मॉर्निंग में जल्दी उठ के थोड़ा स्टडी करनी चाहिए। मीन्स वो इंस्ट्रक्शन है, जैसे उसकी माइंड में इंस्ट्रक्शन सेव्ड रहेंगे वैसे ही उस पर्सन की बॉडी वैसे ही बिहेव करेगी। अगर आप इसको ऐसे भी समझना चाहो तो ऐसे भी समझ सकते हो कि जो Hardware है, अगर हम ह्यूमन बीइंग से हम इसको थोड़ा सा कंपेयर करें, जो Hardware है वो हमारा एक ह्यूमन का बॉडी है, राइट। अगर हम software की बात करें तो software हमारे पास क्या है, एक ह्यूमन का ब्रेन है, राइट। मीन्स हमारे पास एक software ऐसी चीज़ है, मीन्स हमारे पास जो ब्रेन है ऐसी चीज़ है जो हमारी पूरी की पूरी बॉडी को कंट्रोल करती है। अगर कभी भी हमारे software में मीन्स हमारे ब्रेन में कुछ खराबी हो जाए तो हमारे बॉडी के कुछ पार्ट्स काम करना बंद कर देते हैं। Means software is very important. अगर आपके पास Hardware कंपोनेंट सही भी हैं या राइट, सपोज आपके हाथ पैर वगैरह सारे सही भी हैं, लेकिन आपके माइंड ने सिग्नल्स भेजना बंद कर दिया तो आपकी बॉडी बिहेव करना बंद कर देगी। मीन सिमिलरली कंप्यूटर्स में हमारे पास वही सारी सारी चीज़ें हैं। अगर आपके पास Hardware पार्ट है लेकिन आपका software आपके पास नहीं है तो आपका कंप्यूटर सिस्टम सही से बिहेव नहीं करेगा। इसमें एक चीज़ और देखते हैं, the software is all the instruction written for the computer hardware to function properly. Means normally software क्या बोल रहा है हर एक पॉइंट में कि software हमारे पास होता ही ये है कि ताकि जो हमारे पास कंप्यूटर सिस्टम में Hardware है वो अच्छे से बिहेव कर पाए, जिस काम के लिए उसको बनाया गया है वो काम कराने के लिए हमारा software पिक्चर में आता है। आई थिंक आपको software के बारे में थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन हुई होगी software क्या है हमारे पास, राइट। आगे देखते हैं। मैं जो हमने यहाँ पे पीछे प्रोग्राम की बात करी, जैसे कि सिंपल एक हमारे पास ये प्रोग्राम है जिसमें हमें दो नंबर का एडिशन करना है। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस है हमारे पास कि हम मीन्स कंप्यूटर को बताएंगे कि आपको ये इंस्ट्रक्शन पहले चलाना है, फिर ये इंस्ट्रक्शन चलाना है, फिर ये इंस्ट्रक्शन चलाना है। ऐसे आपको इंस्ट्रक्शन चलाते चलाते लास्ट तक जाना है। मीन जब ये सारे के सारे इंस्ट्रक्शंस हमारे कंप्यूटर में रन कर जाएंगे तब जाके हमारे ये दो नंबर that is five और सिक्स ऐड होके हमको 11 आंसर दे पाएंगे। मीन्स ये सारे के सारे इंस्ट्रक्शंस चलने ज़रूरी हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, जब ये सारे सारे इस टाइप के इंस्ट्रक्शंस हम बहुत सारे एक जगह पे बाइंड अप कर देते हैं तो हमारा क्या कहलाता है, software कहलाता है, राइट। आई थिंक आपको थोड़ा सा आइडिया हुआ होगा कि हमारे पास software क्या है और इसमें प्रोग्राम का मतलब क्या है। आगे देखते हैं एग्जाम्पल हमारे पास software system means computer software के क्या हो सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले एग्जाम्पल है हमारे पास Microsoft Word, means M S Word, जिसमें हम लेटर्स टाइप करते हैं, कोई एप्लीकेशन लिखते हैं या कोई भी डॉक्यूमेंटेशन काम करते हैं, वो सारा सारा हमारे पास एक software की ही कैटेगरी है। या हम बात करते हैं गूगल क्रोम, मीन्स आज की डेट में अगर आपको कोई भी चीज़ सर्च करनी है इंटरनेट पे तो normally maximum number of peoples Google Chrome का सहारा लेते हैं, मीन्स गूगल क्रोम को इस्तेमाल करते हैं। यहाँ तक कि जैसे हमारे पास पेंट है कंप्यूटर सिस्टम में, मीन्स आपको कोई आर्ट बनाना है या किसी पिक्चर को मीन्स उसमें कुछ एडिटिंग करनी है या उसका रिसाइजिंग करनी है तो आप नॉर्मली पेंट का इस्तेमाल करते हो, तो वो भी एक हमारे पास software का ही एग्जाम्पल है। अगर हम देखते हैं हमारे पास म्यूज़िक प्लेयर है कंप्यूटर सिस्टम में, जिसमें आप गाने सुनते हो, अपने म्यूज़िक प्लेयर में से आप सॉन्ग्स को नेक्स्ट कर सकते हो, पॉज कर सकते हो, प्ले कर सकते हो, तो वो भी सारे के सारे क्या है, एक कंप्यूटर सिस्टम का ही राइट पार्ट है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप अपने मोबाइल पे ही कोई म्यूज़िक चला रहे हो, मीन्स आपके मोबाइल में एक Hardware कंपोनेंट है जिसको हम क्या बोलते हैं, स्पीकर। वो स्पीकर आपके म्यूज़िक प्लेयर से पूरा का पूरा कंट्रोल हो रहा है। आप उसमें जिस टाइप का गाना चलाओगे तो आपका स्पीकर उस टाइप से आपको मीन्स वॉइस थ्रो करेगा। अगर आप कभी पॉज करते हो अपने म्यूज़िक प्लेयर से किसी भी सॉन्ग को तो आपका स्पीकर भी मीन्स वॉइस देना बंद कर देगा, राइट। लेकिन कभी-कभी आपने देखा होगा कि अगर आपका software थोड़ा सा लैगिंग है या software थोड़ा सा वीक है तो आपका पॉज पॉज करने के बाद भी आपके स्पीकर में से आवाज़ आती रहती है। मीन software जो हमारे पास पार्ट है that is very much important. और कैटेगरी जैसे हमारे पास विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम, राइट, जैसे कि अभी हम जो भी काम कर रहे हैं अपने कंप्यूटर में विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू ही कंप्लीट हो पा रहा है। बाकी हम इसके बारे में विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में आगे और पढ़ेंगे कि हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है या विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, राइट। नेक्स्ट चलते हैं हमारे पास, that is last one is computer drivers. जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई भी सपोज आप कोई डिवाइस लेके आते हो, जैसे कि आप जॉयस्टिक लेके आते हो, तो जॉयस्टिक को अगर आप अपने कंप्यूटर में अटैच भी करते हो तो उसको रन करने के लिए, उसको चलने के लिए आपको ड्राइवर्स की ज़रूरत पड़ती है। मीन्स वो हमारे पास जॉयस्टिक कैसे रन करेगी, उसके लिए कौन कौन से इंस्ट्रक्शंस चाहिए होंगे, वो सारे सारे हमारे पास क्या होते हैं, कंप्यूटर ड्राइवर्स होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं अभी इसमें जो हमारे पास इसके बाद टॉपिक है that is types of software. Means जब भी हम software के टाइप्स की बात करेंगे तो बेसिकली हमारे पास कंप्यूटर सिस्टम में दो तरह के सॉफ्टवेयर्स की कैटेगरी हमारे पास डिवाइडेड है, that is application software and system software. Means इन दोनों को हम थोड़ा इस डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। मीन्स अगर सपोज फॉर एग्जांपल अगर आपको अपने कंप्यूटर सिस्टम में राइट। सपोज फॉर एग्जांपल आपको कोई सॉन्ग प्ले कराना है, राइट, तो मीन्स आप क्या करोगे, सॉन्ग को प्ले कराने के लिए एक यूज़र को ही ये सॉन्ग प्ले कराना है। तो मीन्स सॉन्ग प्ले मीन्स चलने के लिए हमारे पास स्पीकर्स में से आवाज़ आनी चाहिए, मीन्स स्पीकर्स में से वो गाना हमारे पास बाहर तक सुनाई देना चाहिए, राइट। तो मीन्स डायरेक्टली यूज़र तो अब इस स्पीकर से बात नहीं कर सकता। मीन्स सब सपोज जैसे कि मैं हूँ तो मैं डायरेक्टली जाके स्पीकर को तो नहीं बोलूँगा कि स्पीकर के Hardware को जाके तो नहीं बोलूँगा कि आप बच जाओ या आप चल जाओ, राइट, दैट्स नॉट पॉसिबल। तो यूज़र के जो हायरार्की हमारे पास फॉलो करता है, यूज़र क्या करेगा, यूज़र हमारा Application Software से बातचीत करेगा। मीन्स हमारे पास जो बीच में म्यूज़िक प्लेयर होगा यूज़र उससे बातचीत करेगा, राइट। ये म्यूज़िक प्लेयर क्या करता है हमारे पास एक SYSTEM SOFTWARE से बातचीत करेगा। मीन्स नॉर्मली जो हमारे पास जो Application Software होता है वो किससे बातचीत करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम से बातचीत करेगा। फिर ये ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे पास इस Hardware कंपोनेंट को सिग्नल प्रोवाइड करेगा कि आपको ये वाला सॉन्ग प्ले करना है। मीन्स इन शॉर्ट कभी भी हमारे पास यूज़र डायरेक्टली Hardware से बातचीत नहीं करता। मीन्स यूज़र को सबसे पहले Application Software से बातचीत करनी होगी, फिर हमारे पास Application Software System Software से बातचीत करेगा। इस केस में हमारे पास जो मीन्स SYSTEM SOFTWARE यूज़ हो रहा है that is operating system use हो रहा है। उसके बाद हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम Hardware से बातचीत करके हमारे गाने को प्ले कर करेगा। मीन्स नॉर्मली सिंपल एक सॉन्ग के लिए हमने एक सिनेरियो माना, ऐसे हमारे पास हर एक एप्लीकेशन के लिए सेम सिनेरियो रहता है। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे पास Application Software क्या होता है। Application Software की अगर हम बात करें, application software is used by the end user to perform some specific task. Means यहाँ पे एंड यूज़र का मतलब हमारे पास क्या हुआ, जैसे कि हम एक पर्सन है, कोई भी एक पर्सन हो सकता है। अब इस पर्सन को कंप्यूटर से कोई भी काम होगा तो मीन्स वो किसी ना किसी software का इस्तेमाल करेगा। जैसे कि सपोज़ हमें अपने एक सिस्टम पे एक डॉक्यूमेंट टाइप करना है, तो मीन्स यूज़र क्या करेगा, उस डॉक्यूमेंट टाइप करने के लिए एक means suppose for example basic सा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का इस्तेमाल करेगा, तब जाके हम मीन्स एक यूज़र उस कंप्यूटर में किसी डॉक्यूमेंट को लिख पाएगा। मीन्स इस यूज़र के लिए वो टास्क क्या था, उस डॉक्यूमेंट को लिखना, राइट। उस डॉक्यूमेंट को लिखने के लिए उसने किसका इस्तेमाल किया, एक Application Software, मीन्स जो कि हमारा क्या है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड कहला रहा है। आई थिंक आपको थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा। आगे हम देखते हैं, application software is capable of dealing with user input and help the user to complete the task. Means application software ही एक ऐसी कैटेगरी है, मीन्स हमेशा आप ये याद रखना कि हमारे पास जो यूज़र होगा वो हमेशा ही Application Software से बातचीत करेगा।
राइट। मीन्स सेकंड पॉइंट में क्या बोलना चाह रहा है कि जो भी is capable of dealing with the user input, means जो भी यूज़र इनपुट देगा वो हमेशा ही हमारा Application Software होल्ड करेगा, फिर Application Software ही हमारे इस इनपुट को आगे लेके जाएगा, राइट। आई थिंक आपको क्लियर हुआ होगा सेकंड पॉइंट भी। थर्ड पॉइंट देखते हैं, application software can not be operated, unable to run without the operating system. Mean जो Application Software है वो बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के चल ही नहीं सकता, या सिस्टम की अलग अलग यूटिलिटीज़ के अलग अलग सेक्शंस के बिना हमारा Application Software रन कर ही नहीं सकता। मीन्स Application Software को रन करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम की ज़रूरत है ही। जैसे कि सपोज़ अगर आपको अपने फ़ोन में सपोज़ कोई गेम खेलना है, फॉर एग्जांपल पबजी खेलना है, तो आपके फ़ोन में सबसे पहले एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल्ड होना चाहिए। मीन्स आपके फ़ोन में ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए, एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए, तभी आप उस गेम को खेल सकते हो, राइट। आई थिंक आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हमारे पास जो इसमें है, राइट। जैसे कि अगर हम देखें इस हायरार्की को हम थोड़ा सा मीन्स मॉनिटर करते हैं। यूज़र है, यूज़र कौन है, एक हम एक यूज़र हो गए, राइट। ये यूज़र क्या करेगा, हमारा किसी Application Software से बातचीत करेगा। अब जो भी हमें काम कराना है, मीन्स हमने सिफारिश लगाई Application Software को, ये Application Software हमारे पास किससे बातचीत करेगा, एक SYSTEM SOFTWARE से। लेकिन इस केस में SYSTEM SOFTWARE क्या है हमारे पास, ऑपरेटिंग सिस्टम है। फिर ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करेगा, Hardware से बातचीत करेगा। अब Hardware को अगर यूज़र से बातचीत कुछ करनी होगी या कुछ सिग्नल्स भेजने होंगे तो Hardware सबसे पहले किसको करेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम को। ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा Application Software से बातचीत करेगा, Application Software हमारे पास यूज़र से बातचीत करता है। आई थिंक आपको ये सिनेरियो क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें जो हमारे पास है that is examples of application software क्या क्या हो सकते हैं, राइट। जैसे कि हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो मैंने एग्जांपल लिया, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट जिसमें हम सारा सारा काम कर रहे हैं अभी, Macromedia free hand means normally एक डिफरेंट टाइप का software होता है, राइट। जैसे कि हमारे पास अडोबे फोटोशॉप जिसमें हम फोटोशॉप फोटो को कुछ करेक्शंस करते हैं या फोटो की कुछ मीन्स इफेक्ट्स डालते हैं, वो सारा सारा हमारे पास एक Application Software के थ्रू होता है, that is Adobe Photoshop. Next हम देखते हैं कॉरल ड्रॉ। मीन्स ऐसी हमारे पास बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जिनका हम इस्तेमाल करके अपना टास्क को कंप्लीट करते हैं, राइट। जैसे कि हमारे पास कुछ इनके आइकन्स हैं, आप देख सकते हो, राइट। नेक्स्ट हम चलते हैं that is system software. System software की बात करें, जैसे कि हम ऑलरेडी एक बार देख चुके हैं इसमें पीछे थोड़ा सा एक डायग्राम में कि हमने देखा कि SYSTEM SOFTWARE बेसिकली क्या है, जो डायरेक्टली हमारा Hardware से बातचीत कर रहा है, राइट। इसमें एक पॉइंट आपको थोड़ा सा याद रखने वाली बात है इसमें, system software is a set of program that control and manage the operations of a computer hardware. Mean system software एक ऐसा प्रोग्राम है हमारे कंप्यूटर का जो हमारे Hardware के हर एक ऑपरेशन को कंट्रोल या मैनेज करता है। मीन्स हमें कितनी मेमोरी चाहिए, किस एप्लीकेशन को कैसे चलाना है, किस एप्लीकेशन को कितनी मेमोरी देनी है, वो सारे सारे हमारे पास कौन मैनेज करता है, System software ही मैनेज करता है, right. System software provide important self regulatory function for computer system. Mean जो System software है वो कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस हमारे कंप्यूटर सिस्टम को प्रोवाइड करता है। जैसे कि मैंने बताया आपको, loading itself when the computer is first turned on, means हमारा जब भी कंप्यूटर सबसे पहले ऑन होगा तो सबसे पहले जो चीज़ हमारे पास चलेगी वो क्या होगी, एक System software ही होगा। जैसे कि नॉर्मली हम उसको किस नाम से जान रहे हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम होगा। अगर आप अपने फ़ोन को रिबूट करते हो तो जो उसमें हमारे पास सबसे पहली जो चीज़ चलती है वो एक System software ही चलता है। वो System software हमारे पास क्या होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। Managing hardware resources such as secondary storage for all applications, right. Means जो भी हमारे पास अदर एप्लीकेशंस हैं, जैसे कि अगर आपके पास अपने मोबाइल फ़ोन में एक व्हाट्सएप है तो व्हाट्सएप को कैसे मेमोरी देनी है, मीन्स उसको मीन्स नॉर्मली जो हमारे पास व्हाट्सएप software होगा वो एक सेकेंडरी स्टोरेज में कहीं ना कहीं पड़ा होगा, मीन्स कहीं ना कहीं सेव्ड होगा। जैसे कि अगर हम बात करें हमारे पास किसी ना किसी हार्ड ड्राइव में वो हमारे पास व्हाट्सएप सेव्ड होगा, राइट। हार्ड ड्राइव में कहीं ना कहीं व्हाट्सएप सेव होगा। अब इस व्हाट्सएप को इस हार्ड ड्राइव में से कैसे लेके आना है, राइट, या इसको यहाँ पे स्टोर कराना है तो कैसे कराना है, जब इसको चलाना है तो कैसे चलाना है, राइट, वो सारी सारी चीज़ें कौन हैंडल करता है हमारे पास, एक System software ही हैंडल करता है, राइट। लास्ट पॉइंट देख लेते हैं इसमें, without using the system software there may be no computer program that can run on a computer system. Means बिना System software के कोई भी ऐसा प्रोग्राम नहीं है जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम में चल सकता है। मीन्स अगर आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम ही नहीं है, अगर सपोज़ आपके पास एक ग्राफिक्स ही नहीं है तो आप अपने कंप्यूटर को चला ही नहीं सकते। अगर आप कंप्यूटर को नहीं चला सकते तो मीन्स आप कोई भी एप्लीकेशन इसमें रन कर ही नहीं सकते, राइट। I think आपको चीज़ें सारी समझ आई होंगी। नेक्स्ट देखते हैं एग्जाम्पल ऑफ System software हमारे पास क्या हो सकते हैं। That is, सबसे पहले यहाँ पर जो एग्जांपल है इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम, जैसे कि यहाँ पास विंडोज़ है, मैक है, एंड्रॉयड है, राइट, बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम्स हमारे पास अवेलेबल हैं। वो भी हमारे पास क्या है, एक System software का ही पार्ट है। यहाँ पास कोई एंटीवायरस सॉफ्टवेयर्स होते हैं जैसे कि नॉर्टन है, ए वी जे है, राइट, कोई भी यहाँ पास एंटीवायरस software है वो भी System software की ही कैटेगरी में आता है। वो ऐसा क्यों है? क्योंकि सपोज़ अगर आपके कंप्यूटर में कोई वायरस आता है तो नॉर्मली वो किसी एप्लीकेशन के थ्रू या हम उसको डिटेक्ट कर पाते हैं, लेकिन कुछ कुछ वायरसेस हमारे पास ऐसे होते हैं जो कि डायरेक्टली Hardware के पास जाके इंटरेक्शंस करना शुरू कर देते हैं, राइट। मीन्स वो डायरेक्टली Hardware से बातचीत करना शुरू कर देते हैं। तो उस टाइप के मीन्स वायरसेस को हटाने के लिए हमारे पास एंटीवायरस का इस्तेमाल होता है। या सिस्टम यूटिलिटीज़, जैसे कि आ, हमारे पास डिस्क फ्रेगमेंटर होता है, डिस्क क्लीनअप होता है। सपोज़ आपके सिस्टम में आप अगर जैसे नॉर्मली आप रेगुलरली अपने सिस्टम को रन करते हो तो आफ्टर सम टाइम आपका सिस्टम क्या होता है, हैंग होना शुरू हो जाता है। मीन्स उसमें बहुत सारी फाइल्स ऐसी स्टोर होनी शुरू हो जाती हैं जो आपके यूज़ की नहीं है। मीन्स आप उसको इस्तेमाल कर ही नहीं रहे हो, लेकिन फिर भी आपके कंप्यूटर में वो स्पेस ले रही हैं। तो मीन्स उन सारी चीज़ों को हटाने के लिए हम डिस्क क्लीनअप का इस्तेमाल करते हैं, जो कि हमारे सिस्टम यूटिलिटीज़ के अंदर आता है, या हम डिस्क डिफ्रैगमेंटर का इस्तेमाल करते हैं अपने सिस्टम की स्पीड को थोड़ा सा इंक्रीज़ करने के लिए, एफिशिएंसी को इंक्रीज़ करने के लिए। या हम बैकअप भी इस्तेमाल करते हैं कभी-कभी। मीन्स जैसे कि नॉर्मली हम अपने कंप्यूटर सिस्टम का एक ऐसा पॉइंट बनाते हैं कि इस पॉइंट से पहले पहले जो भी हमारे पास सारी चीज़ें थी वो मुझे कभी फ्यूचर में चाहिए हो तो वो मैं उनको बैकअप कर सकूँ, मीन्स ले सकूँ वापस। मीन्स तो वो भी सारी सारी हमारे पास किस चीज़ का पार्ट है, एक SYSTEM SOFTWARE का ही पार्ट है।
I think आपको सारी चीज़ें समझ आई होंगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा then do subscribe. Thank you guys.